खाली सुन्सान, गड़ों से बरी, कच्ची सडक, कुछ पेड एक ओर, एक ओर मैदान, खेलते बच्चे बेधड़क, अनन्त हो जाती ओजस्वी सडक, अब भी है, बंजर वीराद, जरा पक्की है शायद, और इमारतें, दोनों और, असंखे डब्बे रहिंगते हुए, बेधूप कड़क, बोड़ पे खतम, निर्जी उसड़क, धन्यवाद, ये कविता खतम हो गई, और हमें पदा भी नीचला, ठीक वैसे ही जैसा हमारा बच् हमारे खतम होने के बाद ही हमें पदा चला, क्या दिन थे वो भी, बच्पन के, जब मैं, बेफिक्र सावन की भूंदा वांदी में, नाओ बनाया करता था, उस रोज भी मैंने, स्कूल से आते ही, अकबार के पहले पन्ने से, एक नाओ बनाया था, न जाने क्या था उसमें, शायद वो अकबार की तस्वीर, या उस नाओ के सिरे पर लिखा मेरा नाम, या कुछ और ही रहा होगा, मगर वो नाओ, वो अब तक याद है मुझे, अपनी गली के नाले में मैंने उसे छोड़ा, और जाते देखा, सरपट, टेज पानी में बहते हुए, उस नाले के आखिरी छोड़ तक, और फिर, न जाने कहां गई वो, बस गायब हो गई, और मैं, मैं वहीं खड़ा रहा, कुछ खटी मिटी यादों के साथ, अब भी जब मैं सुभई की चाई के साथ अकबार उठाता हूँ, तो अनयास ही उस नाव की यादें घर कर लेती है, सोचता हूँ, क्या हुआ होगा उस नाव के साथ, न जाने कहां होगी वो, मेरी कागस की नाव, क्या वो अब भी, बह रही होगी, या पहुँच चुकी होगी अपनी मन्जिल, किसी नदी से होते हुए, किसी सागर के आखिरी छोड तक, या फिर, फट बिघर चुकी होगी, और अटकी होगी, अब तक, किसी नाले, किसी भवंडर में, एक आज के साथ, शायद जूठी, बिलकुल मेरी तरह, अन्यवाट, शुक्रियाद, थैंक्यो,